नमस्कार, आप देख रहे हैं Jio news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
राहुल गांधी ने शेयर किया वीडियो, पूछा जवानों के लिए नॉन बुलेट प्रूफ ट्रक और pm modi के लिए चौरासी सौ करोड़ रुपए का हवाई जहाज। जी हां, कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक बार फिर प्रधानमंत्री narendra modi पर निशाना साधा है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक वीडियो शेयर करके प्रधानमंत्री narendra modi पर निशाना साधा। इस वीडियो में कथित तौर पर एक ट्रक के भीतर बैठे हुए सेना के जवान आपस में बात कर रहे हैं। इनमें से एक जवान को यह कहते हुए सुना जा रहा है कि नॉन बुलेट प्रूफ गाड़ी में भेजकर हमारी जान से खिलवाड़ किया जा रहा है। राहुल गांधी ने अपने एक ट्वीट में यह वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि हमारे जवानों को नॉन बुलेट प्रूफ ट्रकों में शहीद होने के लिए भेजा जा रहा है और pm modi के लिए चौरासी सौ करोड़ रुपए के हवाई जहाज, क्या यह न्याय है? आपको बता दें कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति समेत वीवीआईपी की यात्राओं के लिए दो स्पेशल एयरक्राफ्टों की खरीद को लेकर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी लगातार modi सरकार पर हमलावर हैं। भारत में पिछले 24 घंटों में कोविड 19 के तिहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर नए मामले हुए दर्ज, एक दिन में 926 संक्रमितों की गई जान। जी हां, भारत में बीते 24 घंटों में कोविड 19 के तिहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही और 226 लोगों की जान चली गई है। नए मामलों के साथ संक्रमण की कुल संख्या उनसठ लाख उन्यासी हजार चार सौ तेईस हो गई है। यह जानकारी स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों से मिली है। दर्ज किए गए कुल मामलों में से वर्तमान में आठ लाख तिरासी हजार एक सौ पचासी मामले सक्रिय हैं, जबकि उनसठ लाख अट्ठासी हजार आठ सौ बाईस मरीज अब तक ठीक हो चुके हैं। तो वहीं संक्रमण के कारण एक लाख सात हजार चार सौ सोलह मरीजों की अब तक जान जा चुकी है। राजस्थान में पुजारी के परिवार ने अंतिम संस्कार करने से किया इनकार, सीएम अशोक गहलोत से की ये मांगे। जी हां, आपको बता दें कि राजस्थान के करौली में पुजारी को जिंदा जलाने की घटना के बाद राज्य की अशोक गहलोत सरकार सवालों के घेरे में है। पुजारी को जिंदा जलाने की घटना को लेकर लोगों में गुस्सा है। इस बीच परिवार के लोगों ने पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार करने से इनकार कर दिया है और अशोक गहलोत सरकार के सामने कुछ मांगे रखी हैं। परिवार का कहना है कि जब तक मांगे पूरी नहीं हो जाती वह अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। मृतक पुजारी बाबूलाल के रिश्तेदार ललित ने न्यूज एजेंसी एएनआई से कहा कि हम चाहते हैं कि 50 लाख रुपए मुआवजा और परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी मिले। सभी आरोपितों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए और आरोपियों का समर्थन करने वाले पटवारी और पुलिस कर्मियों के खिलाफ भी कार्रवाई की जानी चाहिए और हमें सुरक्षा मिलनी चाहिए।
उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार modi ने RJD अध्यक्ष पर साधा निशाना, कहा लालू यादव जेल में रहे या फिर बाहर, उनकी चुनावी ब्रांड वैल्यू शून्य। जी हां, राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को चारा घोटाले से जुड़े हुए एक मामले में जमानत मिलने के बाद बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार modi ने कहा कि बिहार की राजनीति में लालू प्रसाद यादव की ब्रांड वैल्यू शून्य हो चुकी है। सुशील कुमार modi ने कहा कि भ्रष्टाचार के गंभीर मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव को उनकी पार्टी ऐसे प्रचारित करती है जैसे कि वे स्वाधीनता संग्राम में जेल गए हों। उन्होंने एक बयान जारी करते हुए कहा कि वे यह भी भ्रम फैलाते हैं कि यदि लालू प्रसाद यादव चुनाव के समय जेल से बाहर होते तो ईवीएम से जिन्न निकलता और पार्टी अच्छा प्रदर्शन करती। वे भूल गए कि 2010 के विधानसभा चुनाव में लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर थे और उनकी पार्टी मात्र 22 सीटों पर ही सिमट गई थी। महिलाओं के खिलाफ बढ़ते हुए अपराधों को लेकर गृह मंत्रालय हुआ सख्त, राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के लिए जारी की एडवाइजरी। जी हां, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने महिलाओं की सुरक्षा को लेकर राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को नई एडवाइजरी जारी की है। इस एडवाइजरी में साफ तौर पर राज्य सरकारों और सभी केंद्रशासित प्रदेशों को महिलाओं के खिलाफ अपराधों के मामले में सही तरीके से काम करने और मामलों में लापरवाही न बरतने का दिशा निर्देश दिया गया है। इसमें कहा गया है कि नियमों का पालन नहीं करना न्याय दिलाने के लिहाज से उचित नहीं होगा। गृह मंत्रालय ने पुलिस स्टेशनों में महिला सहायता डेस्क की स्थापना करने और सुदृढ़ीकरण के लिए निर्भया फंड से 100 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। यह योजना राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के लिए लागू की जाएगी।